असलाम अलेकुम वेलकम टू टाज किचिन आज हम बनाने वाले हैं मज़दार बेथन के दही वड़े वो भी मेरे अंदाज में तो चलिए देखते हैं इसकी रिस्मिट हमने बोल में बेसन आड़ करिया है अब हम इसमें आड़ करेंगे कटी हुई प्यास हरी मिर्च हरा धनिया करिया पर लाल मिर्च का पाउडर हल्दी नमक सोडा और अद्रक लेसन का पेड़ अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कर दो तर शोदीन कर दो इसको अच्छे से मिक्स कर ले और 10-15 मिनित तक लिया स्टोने के लिए छोड़ें तब तक के लिए हम अपना दही पेंगे हमने दही को एक बोल में डाल लिया है अब हम इसमें नमा कैड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर और इसको अच्छे से पेंगे तेन अच्छे से गरम हो गया है झाल थोड़ें झाल को अपल को अब हगा है कर दो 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 कि यादय झाल, आए झाल, आए झाल, आए झाल कर दो कर दो, जो तो पुआ जो कर दो. बड़ों को अच्छे से दही में डिप कर ले चलिए अब हम इसको बगार दे हमने पैन का सारा ओयल ब्रेंग कर लिया है थोड़ा सा ओयल रखने बगार के लिए लीजिए हमारे दही वड़े बनकर तयार है आप इसको गार्णिश कर ले लाल मिर्च का पाउडर और हरे धनिये से देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं आप भी अपने इसकार में जरूर फ्राइ करें और हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले आपको कैसे लगे चलिए चलती हूँ फिर आउनगे एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए स्टे होम स् अगर आपको मेरे वीडियोज पसन आए तो यहने लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले